पुष्यमंगाल में एक बड़ा ट्रेन हाथसा हुआ है यहाँ पर खड़ी एक्सप्रेस ट्रेन के पीछे से माल गाली ने टक कर मार दी है घटना के बार ट्रेन के पीछे की तीन भोगिया बुरी तरह से शटी ग्रस्त हुई है इस्थानी पुलिस ने इस हाथसे में अब तक 15 दोरा यात्रियों के मारे जाने की पुष्टी की है कंचन जंगा एक्सप्रेस रंगापानी और मिजबाडी के बीच दुरगटना गर्ष्ट हुई है यसी आलदा जा रही थी ट्रेन मिजबाडी से पहले ही खड़ी तभी पीछे से आ रही माल गाली ने रफ्तार में ट्रेन को टक कर मारी सुचना मिलने के बाद मौके पर पुलिस रेल्वे ऑफिसर और प्रसासनिक अफिसर पहुच गये हैं रहातकार भी शुरू कर दिया गया है रेल्वे मंत्री अच्चनी वैशनों भी मौके पर पहुच गये हैं यह मोदी ने हाथ से पर दुख जताते हुए मौ मालगारी के ड्राइवर ने यात्री ट्रेन को टक कर मारी। शुरुवाति जानकारी से पता चला है कि मालगारी के चालक ने सिग्नल की अंदेखी की थी। इस वज़े से पैसेंजर ट्रेन के सबसे पीछे का गाल का डिबा पूरी तरह से शतिग्रस्त हो गया और आगे दो पारसल वैंड के डिब्बे थे जो पूरी तरह से छतिगरस्थ हुए। पूरा कर लिया गया है मालगाड़ी के ट्राइबर लोको पालेट ने सिगनल को पूरी तरह से नजर अंदाज किया इस दुर्गत्ना में मालगाड़ी की चालक और कंचन जंगा के गार्ड की भी मौत हुई है अगरतला स्यालदा रूट पर सभी रेनवे स्टेशनों पर भी हुए है रहत और बचारकार अभी भी जारी है हादसा रंगापानी और निजवाडी स्टेशन के बीचों बीच हुआ है पेन न्यूजल पाई गुड़ी से निकली ही थी और किशन गंच होकर स्यालदा जा रही थी मंगाल की मुख्मंत्री मम्ता मेनर जी ने मौके पर ए निकाला जा रहा है अब तक 15 लोगों की मौत हो चुकी है जबकि 50 से ज्यादा लोग घयल बताय जा रहे हैं जिने अस्पताल में भरती कराया गया है एक पिप्तक्षिदर सी यात्री ने बताया कि वह ट्रेन के अंदर बैठे थे तब ही पीछे से बहुत तेज जटका लगा उन्हें कुछ समझ आता यात्री यहां वहां भागने लगे तेज चीखे और शोर हर तरफ सुनाई दे रहा था वे भी ट्रेन से उतर कर पीछे की और भागे पीछे जाकर देखा तो वहां पर लोग आपस में ट्रेन हट से की बात कर रहे थे उन्होंने कहा कि पीछे के की नीद में थे जैसे ही उनको जटका लगा उनका सर नीचे अचानक से भिड़ गया तब लोग आपस में बात करने लगे कि इतनी तेज ट्रेन में ठोकर कहां से लगी तब तक पता चला कि हमारी ट्रेन हाथ से का शिकार हो चुकी है